दशमलव संख्या का घटाव कैसे करें, तो यहाँ पर हमारे पास दो क्वेश्चन है दोस्तों, और इन दोनों क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो समझ लीजिए आपको दशमलव संख्या का घटाव आ जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर क्या है, दशमलव संख्या का घटाव कर रहे हो आप। एक बात का ध्यान क्या रखना है आपको, बड़ा नंबर उठाना है आपको, कौन सा है इसमें बड़ा नंबर देखेंगे इन दोनों में से कौन सा है, छः दशमलव छः पाँच, ठीक है। इसका साइन क्या दे रखा है हमारे पास, प्लस का दे रखा है, ठीक है। उसके बाद में दूसरा नंबर उठाना है हमको, छोटा नंबर जिससे घटाना है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, माइनस एक दशमलव तीन चार। और एक बात का ध्यान रखना है कि दशमलव के नीचे आपको हमेशा दशमलव रखना है, ठीक है। दशमलव के नीचे दशमलव रखना है, इस बात को तो हमेशा आपको ध्यान रखना है। यह हमारा माइनस का था। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, प्लस माइनस माइनस होता है, ठीक है। साइन कौन सा उतर के आएगा, प्लस माइनस तो माइनस होता है, साइन कौन सा उतर के आएगा, जो भी नंबर बड़ा होगा उसको देखेंगे। इन दोनों में से नंबर कौन सा बड़ा है, तो यहाँ पर देखेंगे छः दशमलव छः पाँच बड़ा है, इसका साइन क्या है, प्लस का, तो यहाँ पर जो साइन आएगा वो प्लस का आएगा हमारा, ठीक है। अब इसको हम घटा लेते हैं, पाँच में से चार जाएगा कितना बचेगा, एक, छः में से तीन जाएगा कितना बचेगा, तीन। दशमलव के नीचे दशमलव, यहाँ पर भी दशमलव हम लोग उतार देंगे। उसके बाद में छः में से एक जाएगा कितना बचेगा हमारा, पाँच बचेगा। तो ये हमारा क्या आ गया आंसर दोस्तों, प्लस का फाइव पाँच दशमलव तीन एक, यानी five point three one plus का। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, इसका सॉल्यूशन यहाँ पे लिख देते हैं। तो क्या करना है हमको, सबसे पहले बड़ा नंबर उतारना है हमको। बड़ा नंबर क्या है हमारा, माइनस का छः दशमलव छः पाँच दे रखा था, ठीक है। अब उसके जस्ट नीचे हमको क्या करना है, छोटा नंबर उतारना है। छोटा नंबर क्या है हमारा, एक दशमलव तीन चार, इसका साइन क्या है हमारा, प्लस का है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों हमारा माइनस प्लस हमारा क्या होता है, माइनस होता है। अब यहाँ पर देखेंगे साइन हमारा कौन सा उतर के आएगा, बड़ा नंबर चेक करेंगे क्या है, तो यहाँ पर देखेंगे छः दशमलव छः पाँच हमारा बड़ा है एक दशमलव तीन चार से। तो क्या करना है हमको, इसका साइन देखना है क्या है हमारा, इसका साइन दे रखा है हमारा माइनस का, ठीक है, इसका साइन हमारा माइनस का दे रखा है, तो क्या आएगा यहाँ पर उतर के, बड़े नंबर का साइन उतर के आता है हमारा, ठीक है। और यहाँ पर अब माइनस कर लेंगे जिस तरीके से करते थे, पाँच में से चार जाएगा कितना बचेगा हमारा, एक, छः में से तीन जाएगा कितना बचेगा हमारा, तीन, दशमलव के नीचे दशमलव, यहाँ पर भी दशमलव, छः में से एक जाएगा कितना बचेगा हमारा, पाँच बचेगा। अब कहेंगे आप ये दोनों तो एक ही आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल गलत होगा, ये दोनों अलग अलग आंसर है। ये प्लस का फाइव पॉइंट थ्री वन है, ये माइनस का फाइव पॉइंट थ्री वन है, जो कि बहुत ही फ़र्क है, एक दूसरे में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क रखते हैं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक की जय हिंद।